जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक ऐसी खेती के बारे में बात करेंगे जो बरसों से चली आ रही है, लेकिन अगर आप इसको नए तरीके से करें तो इससे काफ़ी अच्छा फ़ायदा हम उठा सकते हैं। इस खेती का नाम है पालक की खेती। तो पालक की खेती के बारे में जानने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ आप बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं, क्योंकि पालक की खेती के बारे में इस वीडियो में पूरी विस्तृत जानकारी होगी जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक हो सकती है और इसलिए आप इसे अंत तक देखते रहें। दोस्तों, पत्तियों वाली सब्जियों में पालक भी एक महत्वपूर्ण सब्जी है जिसकी खेती संपूर्ण भारत में की जाती है। पालक हरी सब्जी के रूप में प्रयोग किया जाता है। 100 से 125 ग्राम पालक रोज दैनिक जीवन के लिए संतुलित आहार के रूप में खाने की सिफारिश की जाती है। शरीर के हीमोग्लोबिन यानी कि खून के प्रति चौकन्ने लोगों के लिए पालक से उम्दा कोई सब्जी नहीं होती है। एक ऐसी फसल है जो कम समय में और कम लागत में अच्छा मुनाफा देती है। पालक की एक बार बुआई करने के बाद उसकी पाँच से छः बार कटाई की जाती है। पालक की फसल पूरे साल ली जाती है। इसके लिए अलग-अलग महीनों में इसकी बुआई करनी पड़ती है। किसान भाई, पालक की व्यावसायिक खेती से अच्छा लाभ कमाया जा सकता है। इसके लिए उसको आधुनिक तकनीक से खेती करनी होगी। पालक के लाभदायक गुण मैं आपको बता देता हूँ। पालक अच्छी पत्तेदार सब्जी होती है। पालक में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारे शरीर और दिमाग की मजबूती के लिए ज़रूरी हैं। पालक के सेवन से पोषक तत्वों की प्राप्ति होती है। पालक प्रोटीन, कैलोरीज, खनिज और विटामिन का एक अच्छा मुख्य साधन है जो कि दैनिक जीवन के लिए बहुत ही आवश्यक है। पालक में कैल्शियम, विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है तथा आयरन, फास्फोरस, विटामिन सी मध्यम मात्रा में पाया जाता है। पालक की पत्तियां शीतल, स्वास्थ्यवर्धक, सुपाच्य, रक्त शोधक आदि होता है। पालक के इन्हीं गुणों के कारण आज के समय में पालक का उपयोग बहुत ही ज़्यादा हो रहा है। पालक खेती में क्या-क्या आवश्यकताएं होती हैं, सबसे पहले मैं जलवायु के बारे में जानते हैं। पत्ती वाली सब्जियों में पालक महत्वपूर्ण स्थान रखती है। पालक की सफलतापूर्वक खेती के लिए ठंडी जलवायु की आवश्यकता होती है। ठंड में पालक की पत्तियों का बढ़वार अधिक होता है, जबकि तापमान अधिक होने पर इसकी बढ़वार रुक जाती है। इसलिए पालक की खेती मुख्यतः शीतकाल में करना अधिक लाभकर होता है, परंतु पालक की खेती मध्यम जलवायु में वर्ष भर की जा सकती है। मिट्टी कैसी होनी चाहिए? पालक की खेती करने से पहले ये देख लेना चाहिए कि जिस खेत में आप उसे बोने जा रहे हैं वो समतल है और उसमें जल निकासी का अच्छा इंतजाम होना चाहिए। पालक की खेती लगभग सभी प्रकार की भूमियों में पैदा की जा सकती है, लेकिन सबसे उत्तम भूमि जो है बलुई दोमट है। उर्वरा शक्ति वाली भूमि में बहुत अधिक उत्पादन किया जा सकता है। भूमि का पीएच मान लगभग 6.0 से लेकर 6.7 के बीच अच्छा होता है। खेती की तैयारी कैसे करनी है? पालक की बुआई से पहले खेत की जुताई करके मिट्टी को भुरभुरा बना लेना चाहिए। इसके लिए हैरो या कल्टीवेटर से दो से तीन बार जुताई की जानी चाहिए। जुताई के समय ही खेत से खरपतवार निकाल देने चाहिए। अच्छी उपज के लिए खेत में पाटा लगाने से पहले 20 से 30 टन गोबर की सड़ी खाद व एक क्विंटल नीम की खली या नीम की पत्तियों पर तैयार की गई खाद को प्रति हेक्टेयर के हिसाब से खेत में बिखेर देना चाहिए। खेत में खाद आदि डालकर मिट्टी में भली भांति मिला देना चाहिए। इस प्रकार खेत को अच्छी तरह तैयार व साफ करके मिट्टी को भुरभुरा करना चाहिए तथा बाद में खेत में क्यारियां तैयार कर लेनी चाहिए। पालक की उन्नत प्रजातियां कौन हैं, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। पालक की खेती से अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए क्षेत्र विशेष की जलवायु व भूमि के अनुसार किस्मों का चयन करना भी एक आवश्यक कदम है। साथ ही पालक की सफल खेती के लिए चयनित किस्मों की विशेषताओं को भी ध्यान में रखना चाहिए। पालक की बुआई से पहले ही ये पक्का कर लें कि आप जिस किस्म का चयन कर रहे हैं वो अधिक उत्पादन देने वाली हो। उन्नतशील प्रजातियों में Jobner green, Hisar selection 26, Pusa palak, Pusa Harit, all green, Pusa Jyoti, Banerjee joint, long standing, Pusa Bharti और पंत कंपोजिट वन, पालक नंबर पंद्रह सोलह खास हैं। इन प्रजातियों के पौधे लंबे होते हैं, इनके पत्ते कोमल व खाने में स्वादिष्ट होते हैं। और इसमें कितना बीज की आवश्यकता होती है? पालक की खेती के लिए खेत में पर्याप्त मात्रा में बीज की आवश्यकता होती है। वैसे एक हेक्टेयर में लगभग 25 से 30 किलोग्राम बीज पर्याप्त होता है। बुआई से पहले बीजों को आप 5 से 6 घंटे तक पानी में भिगो कर रखने से बीजों का जमाव बेहतर होता है। पालक बुआई का समय, वैसे तो पालक की बुआई पूरे साल की की जाती है, लेकिन फरवरी से मार्च व नवंबर से दिसंबर महीनों के दौरान बुआई करना अधिक फायदेमंद रहता है। पालक बीज की बुआई कैसे करें? पालक का बीज दो प्रकार से बोया जा सकता है, एक तो कतार द्वारा, दूसरा छिड़काव द्वारा। बुआई से पहले क्यारी में पानी भर के पलेवा कर देना चाहिए ताकि क्यारी में अच्छी नमी होनी चाहिए, लेकिन पैर नहीं धंसें। पालक की पंक्ति में बुआई करने के लिए पंक्तियों व पौधों की आपस में दूरी क्रमशः 20 से 25 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर रखना चाहिए ताकि घास फूस की सफाई की जा सके या निराई गुड़ाई आसानी से किया जा सके। पालक के बीज को 2 से 3 सेंटीमीटर की गहराई पर बोना चाहिए, इसे अधिक गहरी बुआई नहीं करनी चाहिए। छिड़काव विधि से बुआई करते वक्त ये ध्यान रखें कि बीज ज़्यादा पास पास ना गिरने जाएं। छिड़काव विधि में पालक के बीज को खेत में खाद की तरह छिड़काव किया जाता है। बीज को बोने के बाद ऊपर मिट्टी से ढक देना चाहिए। पालक की खेती में खाद व उर्वरक के बारे में भी मैं आपको जानकारी देता हूँ। प्रति हेक्टेयर 20 से 30 टन गोबर की अच्छी सड़ी हुई खाद, एक क्विंटल नीम की खली या नीम की पंक्तियों की सड़ी हुई खाद को बुआई से पहले खेत में बिखेर कर हल से जुताई करें और अच्छी तरह से मिला दें। यदि रासायनिक खाद का प्रयोग करें तो आप 100 किलोग्राम नाइट्रोजन, 50 किलोग्राम सुपर तथा 60 किलोग्राम पोटास का उपयोग पालक की फसल में करना चाहिए। सुपर और पोटास की पूरी मात्रा तथा नाइट्रोजन की 20 किलोग्राम मात्रा को भी खेत में की अंतिम जुताई के समय खेत में एक समान रूप से फैलाकर मिट्टी में मिला देना चाहिए तथा नाइट्रोजन की 80 किलोग्राम मात्रा को लगभग चार भागों में बांटकर पालक की फसल के प्रत्येक कटाई के बाद खड़ी फसल में डालनी चाहिए। ये भी ध्यान देना आवश्यक है कि उर्वरक के छिड़काव के दूसरे दिन खेत की सिंचाई अवश्य करनी चाहिए, जिससे पौधों की जड़ों तथा पोषक तत्वों को सुगमता से ग्रहण कर लिया जाए, जिससे दूसरी कटाई के लिए फसल जल्दी तैयार हो सके। पालक में सिंचाई कैसे करनी है? यदि बुआई के समय क्यारी में नमी की कमी हो तो बुआई के तुरंत बाद एक हल्की सिंचाई कर दें। पालक को अधिक पानी की आवश्यकता होती है, अतः समय समय पर सिंचाई करते रहें। जाड़ों की फसल के लिए आठ से दस दिन के बाद तथा जायद की फसल की सिंचाई में हल्की हल्की दो से तीन दिन में करते रहना चाहिए। अच्छी उपज के लिए सिंचाई का बहुत ही योगदान होता है। खरपतवार नियंत्रण, यदि क्यारी में कुछ खरपतवार उग जाएं तो उन्हें जड़ से उखाड़ देना चाहिए। यदि पौधे कम उगें तो उस अवस्था में खुरपी कुदाल के जरिए गुड़ाई करने से पौधे की बढ़वार अच्छी हो जाती है। पालक की फसल में रबी फसल के खरपतवार अधिक हो जाते हैं। इनको पहली दूसरी सिंचाई के तुरंत बाद खेत में निकाई गुड़ाई करते समय फसल से शीघ्र उखाड़ या निकाल देना चाहिए। इस प्रकार दो से तीन निकाई फसल में करना अति आवश्यक है। ऐसा करने से फसल की उपज अधिक होती है। इसमें कीट का नियंत्रण भी कैसे कर सकते हैं? वैसे तो फसल में कीटों का प्रकोप नहीं पाया जाता है, लेकिन कभी-कभी माहू, बीटल, कैटरपिलर तथा कीट फसल को नुकसान पहुंचाते हैं। कैटरपिलर नाम का कीट पहले पत्तियों को खाता है और बाद में तने को नष्ट कर देता है। इस कीट से निजात पाने के लिए जैविक कीटनाशकों का प्रयोग किया जा सकता है। जैविक कीटनाशक के रूप में किसान नीम की पत्तियों का घोल बनाकर 15 से 20 दिनों के अंतराल पर छिड़काव कर सकते हैं। इसके अलावा आप 20 लीटर गौमूत्र में 3 किलोग्राम नीम की पत्तियां, आधा किलोग्राम तंबाकू घोलकर फसल में छिड़काव कर कीड़ों से निजात पा सकते हैं, या 1 लीटर एल्ड्रिन या मैलाथियान को सात सौ आठ सौ लीटर पानी में मिलाकर प्रति हेक्टेयर छिड़काव करना चाहिए। रोगों से बचाव। पालक की फसलों में दो बीमारियों का अधिक प्रकोप होता है। नंबर एक, डैपिंग ऑफ। डैपिंग ऑफ की बीमारी अंकुर पर लगती है। छोटा पौधा पिचक जाता है तथा मर जाता है। इस पर नियंत्रण के लिए आप सेरासन या सिडेक्स कवक नाशक से बीजों को उपचारित करके बोना चाहिए। नंबर दो, powdery mildew. Powdery mildew बीमारी के साथ पालक की फसल की अधिक हानि होती है। इस बीमारी में पौधे की पत्तियों पर छोटे-छोटे पीले रंग के धब्बे बन जाते हैं, जो आगे चलकर बड़ा रूप धारण कर सकते हैं और पूरा पौधा नष्ट हो जाता है। नियंत्रण के लिए आप सल्फर का धूल भी लाभदायक होता है। ऐसे रोगी पौधों को उखाड़कर जला देना चाहिए। पालक की कटाई कैसे करनी चाहिए? पालक के बीज को बोने के लगभग एक महीने बाद जब पत्तियों की लंबाई 15 से 30 सेंटीमीटर करीब हो जाए तो पहली कटाई कर देनी चाहिए। ये ध्यान रखें कि पौधों की जड़ों से 5 से 6 सेंटीमीटर ऊपर से ही पत्तियों की कटाई की जानी चाहिए। हर कटाई में 15 से 20 दिनों का फर्क जरूर रखना चाहिए। हर कटाई के बाद फसल की सिंचाई करें, इससे फसल तेजी से बढ़ती है। पालक की उपज। पालक की उपज प्रत्येक जात के ऊपर निर्भर करती है। एक हेक्टेयर फसल से लगभग 150 से 250 क्विंटल तक की औसत उपज हासिल की जा सकती है, जो बाजार में 10 से 15 रुपये प्रति किलोग्राम की दर से आसानी से बेची जा सकती है। इस प्रकार अगर प्रति हेक्टेयर लागत के पच्चीस हज़ार रुपये निकाल दिए जाएं तो एक हज़ार रुपये प्रति क्विंटल की दर से 200 क्विंटल से तीन महीने में ही 2 लाख रुपए की आमदनी हासिल की जा सकती है। तो दोस्तों, अगर आप पालक की खेती करना चाहते हैं तो बहुत ही कम समय में अच्छा आप उत्पादन ले सकते हैं।
और अपना मुनाफा कमा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें, साथ ही साथ आप लाइक व शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।